Good morning, good evening, good afternoon to all of you. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे आज के यूट्यूब क्लास पे। आज है हमारा तीसरा क्लास और आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं JOURNAL ENTRY के बेसिक बेसिक क्वेश्चंस को और अलग-अलग टर्म्स को। हम लोग हर एक कंडीशन पे, हर एक बेसिक कंडीशन पे बात करेंगे कि हर एक कंडीशन पे हम लोगों को जो अकाउंटिंग में एंट्री पास करना होता है वो एंट्री को हम लोग किस तरह से पास कर पाएंगे। हम लोग एग्जाम्पल्स के थ्रू इन चीज़ों को देखेंगे और उस एग्जाम्पल को हम लोग अपने आने वाले सारे क्वेश्चंस पे अप्लाई करके अपने, अ, रिकॉर्ड्स को प्रॉपर मेंटेन करेंगे। ठीक है, तो हम लोग बिना देर किए हुए चलते हैं हम लोग आज के क्लास में। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन ये है कि अगर आप लोग क्लास में नए हैं और आप लोगों को किसी भी तरह की क्वेरी है या फिर क्वेरी होने वाली है तो आप लोग दिए गए इस व्हाट्सएप नंबर पे अपनी क्वेरी कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को किसी भी तरह की नोट्स की रिक्वायरमेंट हो या फिर आपको अपने एग्जामिनेशन से रिलेटेड किसी भी तरह की नोटिफिकेशन चाहिए हो तो उस नोटिफिकेशन के लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम वाले चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आप लोगों को सारी तरह की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाती है। इसके अलावा आप हमें गूगल प्ले स्टोर पे फाइंड कर सकते हैं netwalabhaiya के एप्लीकेशन नाम से, जहां पर आप लोगों को एप्लीकेशन पे अलग-अलग कोर्सेस अवेलेबल करवाए गए हैं। आप अपने एग्जामिनेशन के हिसाब से किसी भी कोर्स पे खुद को एनरोल कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को और बेहतर बना सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा आज का बेसिक सा इन्फॉर्मेशन। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं हमारे क्लास की तरफ। तो जैसा कि हम बता रहे थे कि हम लोग आज की क्लास पे डिस्कस करने वाले हैं JOURNAL ENTRIES को। ठीक है, JOURNAL ENTRY जो कि हम लोग डबल एंट्री सिस्टम पे, अ, पिछले क्लास पे काफ़ी सारी बातें कर चुके थे। डबल एंट्री सिस्टम में किन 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 चीज़ों को हम लोग रिकॉर्ड करते हैं, किस किस तरह से रिकॉर्ड करते हैं, किस तरह से क्लासीफाई करते हैं। तो अगर आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हुए होंगे तो हमारा सेकंड क्लास का वीडियो आप देख लीजिएगा, तो आपको थर्ड क्लास और ज़्यादा बेहतर से समझ में आएगा। और अगर आप लोग नहीं भी देखे हैं तो कोई बात नहीं, आप इसे पहले देख लें। अगर आपको लगे कि, अ, समझ में नहीं आ रहा है तो आप दूसरी वीडियो को देख लीजिएगा, फिर इस पर आ जाइएगा। ठीक है, तो JOURNAL ENTRY पे हम लोग बात करेंगे कि अलग-अलग अकाउंटिंग टर्म्स को, अलग-अलग मेजरमेंट को किस तरह से हम लोग रिकॉर्ड करते हैं। ठीक है, तो प्रिपेयर करने का जो सबसे पहला तरीका हमारा होगा कि JOURNAL ENTRY को हम लोग कैसे पास करेंगे, है ना। How to prepare a JOURNAL ENTRY, हम लोग JOURNAL ENTRY को कैसे करेंगे। तो JOURNAL ENTRY को करने का सबसे जो पहला तरीका होगा या फिर कह लें कि जो सबसे पहला हमारा स्टेप होगा वो स्टेप होगा रिकॉग्नाइज द अकाउंट इन्वॉल्व। कौन कौन से अकाउंट हैं जो इन्वॉल्व हैं, है ना। जैसे कि हम लोग बात किए हुए थे कि किसी भी ट्रांजैक्शन के लिए हम लोगों को कम से कम दो अकाउंट्स इफेक्ट होता है उस ट्रांजैक्शन से, ठीक है। तो वो कौन कौन से अकाउंट इन्वॉल्व होंगे, पर्सनल अकाउंट होंगे, रियल अकाउंट होंगे, नॉमिनल अकाउंट होंगे, तो उन चीज़ों को पहले हम लोग डिसाइड कर लेते हैं। Determine the type of accounts, ठीक है, अकाउंटिंग के टाइप जो तीन तरह के टाइप थे, personal account, real account, nominal account, और उसको हम लोग पहले दो पार्ट में बांटे हुए थे, पर्सनल अकाउंट और इम्पर्सनल अकाउंट। पर्सनल अकाउंट में हमारा पर्सनल अकाउंट ही था और इम्पर्सनल अकाउंट में रियल अकाउंट था और नॉमिनल अकाउंट था। उन चीज़ों को हम लोग देखेंगे। तीसरा है कि इंप्लीमेंट करेंगे हम लोग रिलेटिव अकाउंटिंग के रूल्स को। पर्सनल अकाउंट का अपना एक रूल है, नॉमिनल अकाउंट का अपना एक रूल है और रियल अकाउंट का भी अपना एक रूल है। तो हमारे ट्रांजैक्शन में कौन-कौन से अकाउंट्स इन्वॉल्व होने वाले हैं, उस अकाउंट के इन्वॉल्विंग के हिसाब से हम लोग उस अकाउंट के रूल्स को भी उस ट्रांजैक्शन के लिए अप्लाई करेंगे, ठीक है। और उस अप्लाई करते हुए हम लोग क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पे अपने सारे एंट्रीज को रिकॉर्ड करते चले जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हमारा टाइप क्या होने वाला है JOURNAL ENTRY का, टाइप्स ऑफ JOURNAL ENTRY। हमारे पास अलग-अलग टाइप के JOURNAL ENTRIES होने वाले हैं। अलग-अलग टाइप कहने का मतलब है कुछ एंट्रीज हमारे पास कॉम्प्लेक्स होंगी जिसमें तीन चार अकाउंट्स भी इन्वॉल्व होंगे, है ना। कुछ एंट्रीज हमारे पास होंगी जो, अ, दो अकाउंट को इफेक्ट कर रही होंगी। कुछ, अ, अकाउंट्स में हम लोगों को, अ, रेक्टिफाई एंट्री करने की ज़रूरत हो सकती है पड़े, है ना। तो हम लोग को अलग-अलग तरह की JOURNAL ENTRIES करने की ज़रूरत होती है। लेकिन फिलहाल आज के क्लास में जो हम लोग बात करने वाले हैं, हम लोग सिर्फ ट्रांजैक्शंस एंट्री के ही बारे में बात करेंगे। अगले क्लास में हम लोग एडजस्टमेंट एंट्री, क्लोजिंग एंट्री और कंपाउंड एंट्री के बारे में बात करेंगे और उसके बाद हम लोग एक क्लास लगाएंगे रिवाइजिंग एंट्री के लिए, जो कि रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो आज के क्लास में हम लोग क्या सीखेंगे, हम लोग सीखेंगे कि बेसिक जो टर्म्स होते हैं, बेसिक जो कंडीशंस होते हैं, उन कंडीशंस को हम लोग कैसे डील करते हैं इन द अकाउंटिंग फॉर्म और उसको हम लोग किस तरह से रिकॉर्ड करते हैं। तो आज के क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं ट्रांजैक्शंस एंट्री के बारे में, ठीक है। और आप वीडियो में हमेशा बने रहिएगा ताकि हम लोग आगे के जब, अ, क्लासेस में डिस्कस करें एडजस्टमेंट एंट्री को, क्लोजिंग एंट्री को और कंपाउंड एंट्री को, तो आप उसको भी, अ, कोरिलेट करके बेहतर तरीके से समझ पाएँ। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं ट्रांजैक्शन एंट्री को, है ना। तो ट्रांजैक्शन एंट्री को स्टार्ट कैसे करेंगे, हम लोग जर्नल के कुछ एग्जाम्पल्स को ले लेंगे और उस एग्जाम्पल्स के थ्रू उस कंडीशन को बेहतर तरीके से समझेंगे और फिर हम लोग देखेंगे कि उसको किस तरह से हम लोग पास कर सकते हैं अपने अकाउंटिंग बुक पे, ठीक है। ओके, तो JOURNAL ENTRY है क्या?
A journal entry is a record of a financial transaction in the accounting book of a business. Business के बुक पे जो भी हम लोग अकाउंटिंग करते हैं वो है हमारा JOURNAL ENTRY, ठीक है, जिसको हम लोग अभी करने वाले हैं। इसमें क्या क्या इंक्लूड होता है? तो इसमें इंक्लूड होता है डेट, अकाउंट अफेक्टेड, कि कौन कौन सा अकाउंट अफेक्ट होगा, अमाउंट जो कि एक डेबिट साइड का अमाउंट होता है, एक क्रेडिट साइड का अमाउंट होता है, और डिस्क्रिप्शन ऑफ द ट्रांजैक्शन की उस ट्रांजैक्शन में हम लोगों ने क्या किया है उसको डिस्क्राइब करके हम लोग उस पर लिखेंगे, ठीक है। तो ये है हमारा आज का कंडीशंस जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं। पहला कंडीशन है कि how do you record the commencement of business with cash. जब हम लोग बिजनेस को शुरू करते हैं तो हम लोग उसका एंट्री अपने अकाउंटिंग बुक में क्या करते हैं। अगर हम लोग कैश के साथ करते हैं तो क्या करते हैं, क्योंकि बिजनेस शुरू करने के टाइम पे सिर्फ कैश नहीं होता, पर अभी हम लोग फिलहाल जो बात कर रहे हैं वो कैश का बात कर रहे हैं। लेकिन अगर हम लोग बिजनेस की शुरुआत कर रहे हैं तो हमारे बिजनेस में क्या क्या आ सकता है? कैश होगा, बैंक बैलेंस होगा, फर्नीचर होगा, लैंड होगा, बिल्डिंग होगा, मशीनरी होगा, और भी अलग अलग इक्विपमेंट्स होंगे जो कि अलग अलग बिजनेस पे डिपेंड करेंगे कि हम लोग किस तरह का बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं, और according to the requirement of the business हम लोग उस एंट्री को पास करेंगे, ठीक है। दूसरा हमारा uh, क्या है condition, how do you record a cash purchase of goods. ऐसे ही हमारे पास तीसरा है क्रेडिट परचेज के लिए और सेल्स के लिए भी सेम है, ठीक है। How do you record the payment of expenses in cash, expense के लिए होगा, इनकम के लिए होगा, अलग अलग कंडीशंस हैं कि हर अलग अलग कंडीशन पे हम लोग किस अकाउंटिंग टर्म्स को यूज करेंगे और हम लोग का कौन कौन सा अकाउंट इफेक्ट होने वाला है उसको किस तरह से हम लोग रिकॉर्ड करने वाले हैं, ठीक है। तो आइए एक एक करके हम लोग देखते हैं हर एक एस्पेक्ट को। तो JOURNAL ENTRY हम लोग जब अपने अकाउंटिंग बुक पे लिखते हैं तो उस अकाउंटिंग बुक का हेडिंग हमारा जो होता है journal entry in the books of, books of means जिस बिजनेस के बारे में हम लोग एंट्री करने वाले हैं, जिस बिजनेस का खाता खोलने वाले हैं, उस बिजनेस का यहाँ पर नाम होता है, ठीक है, in the books of X Y Z limited, और जो भी आप लिखना चाहें आप उसको देख लीजिएगा और उसको यहाँ पर मेंशन कर लेंगे। At the end of financial year, कौन से फाइनेंशियल ईयर में हम लोग एंट्री करने वाले हैं। जैसे अभी जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है वो कौन सा चल रहा है, 2024-25 चल रहा है, 1 अप्रैल 2024 से शुरू हुआ है और ये जाके खत्म होने वाला है 31 मार्च 2025 में, ठीक है। तो ये एक हमारा फाइनेंशियल ईयर है। तो जिस भी फाइनेंशियल ईयर का हम लोग ट्रांजेक्शन कर रहे होते हैं उसको भी हम लोग यहाँ पर मेंशन करते हैं। बाकी जो फॉर्मेट होता है JOURNAL ENTRY का हम लोग उसको भी डिस्कस कर चुके ही हैं, तो आप लोग उस फॉर्मेट के हिसाब से अपना फॉर्मेट बनाएंगे और इन एंट्री को उस पर पास करेंगे। तो हम लोग देखते हैं हमारा आज का पहला कंडीशन।
पहला कंडीशन क्या है? How do you record the commencement of business with cash? कि अगर हम लोग बिजनेस का शुरुआत कर रहे हैं और शुरुआत में जो पैसे लगा के शुरू कर रहे हैं तो उसका रिकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे अपने अकाउंटिंग बुक पे, ठीक है। तो पहला चीज ये कि आपको ये मान लेना है कि आपका आइडेंटिटी जो है वो अलग है और बिजनेस का जो आइडेंटिटी है उसका अपना एक खुद का आइडेंटिटी है। लेकिन आप ओनर हुए, आप ओनर हैं उस बिजनेस के, बट बिजनेस का जो अपना आइडेंटिटी है वो अलग है और यही मान के हम लोग को एंट्री जो भी है आगे का सारा करना है। तो बिजनेस में आप क्या लगाएँ? कैश, ठीक है। कैश किस अकाउंट से इन्वॉल्व है? Cash, personal account, real account और नॉमिनल अकाउंट। यस, ये है आपके रियल अकाउंट से, ठीक है। और बिजनेस, बिजनेस क्या है? बिजनेस का खुद का अपना एक आइडेंटिटी है और जिस किसी भी चीज का जो खुद का अपना आइडेंटिटी होता है हम लोग उसको किस अकाउंट में लेके जाते हैं? पर्सनल अकाउंट में, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा दो अकाउंट का इन्वॉल्वमेंट हो गया। पहला हमारा क्या हो गया? पर्सनल अकाउंट, पर्सनल अकाउंट, और कैश हमारा क्या हो गया? रियल अकाउंट, ठीक है। तो इसका एंट्री क्या होगा? यही दोनों के रूल के हिसाब से ये एंट्री पास कर देंगे हम लोग, है ना, कि पर्सनल अकाउंट का क्या रूल होता है? Debit the receiver, credit the giver. तो रिसीवर कौन है यहाँ पर? बिजनेस। बिजनेस क्यों है? क्योंकि बिजनेस का अपना खुद का एक आइडेंटिटी है, ठीक है। तो क्या रिसीव कर रहे हैं? कैश रिसीव कर रहा है। बिजनेस कैश रिसीव कर रहा है, तो कैश अकाउंट डेबिट, ओके। और रियल अकाउंट का क्या है? रियल अकाउंट का debit what comes in, credit what goes out, ठीक है। रियल अकाउंट का ये रूल होता है। तो बिजनेस के लिए क्या हो रहा है? Debit what comes in, cash business में आया, कैश डेबिट हो गया, और कैपिटल टू कैपिटल, ठीक है, cash account debit to capital account, ये हमारा एंट्री हो जाएगा for the commencement of a business. अगर बिजनेस में कैश लग रहा था तो कैश अकाउंट डेबिट हो गया टू कैपिटल अकाउंट। अगर कैश के अलावा हम लोगों को कुछ और लगता तो, लाइक कि अगर हम लोग के बिजनेस में फर्नीचर आ रहा होता, मशीनरी आ रहा होता, प्लांट आ रहा होता और अलग-अलग चीज़ें आ रही होती, बैंक बैलेंस, बिल्डिंग, लैंड, अलग-अलग रॉ मटेरियल्स, तो हम लोग क्या करते हैं कि जितने भी सारी चीज़ें हमारे बिजनेस में आ रही हैं that all are going to be debited, ठीक है। लाइक कि machinery account debit, plant account debit, है ना, बैंक अकाउंट डेबिट, जो भी चीज़ें बिजनेस में हम लोग लगा रहे होते हैं at the time of commencement, हम लोग उन सारी चीज़ों को डेबिट करते हैं टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है, क्योंकि वो सारी चीज़ें हम लोग किस फॉर्म पे लगा रहे हैं, उसको हम लगा रहे हैं कैपिटल के फॉर्म पे। तो फिलहाल अभी हमारा जो क्वेश्चन था वो क्या था कि हम लोग बिजनेस शुरू कर रहे हैं और बिजनेस हम लोग कैसे शुरू कर रहे हैं, कैश के बेसिस पे शुरू कर रहे हैं। तो cash account debit to capital account हमारा ट्रांजेक्शन हो जाएगा पहले वाले कंडीशन पे। हमारा दूसरा जो कंडीशन है, दूसरा कंडीशन क्या है, how do you record a cash purchase of goods, कि किसी सामान को हम लोग खरीद रहे हैं और पेमेंट करके खरीद रहे हैं, ठीक है, कैश बेसिस पे खरीद रहे हैं। दूसरा हमारा है क्रेडिट बेसिस पे, है ना, ऑन क्रेडिट। तो हम लोग दोनों को देखेंगे, लेकिन पहला जो हमारा कंडीशन क्या है कि हम लोग कोई सामान खरीद रहे हैं और हम लोग कैसे खरीद रहे हैं, कैश देके खरीद रहे हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखने वाला बात यह है कि जिस सामान को हम लोग खरीद रहे हैं क्या उसका नाम दिया हुआ है, कि अगर हम लोग परचेज ऑफ गुड्स जो देख रहे हैं क्वेश्चन पे, अगर यहाँ परचेज ऑफ फर्नीचर होता, मशीनरी होता, प्लांट होता, तब क्या करते? अभी तो गुड्स है, है ना, तो जिस भी चीज का नाम लिखा रहता हम लोग उसके नाम को यूज करते हैं हमारे अकाउंटिंग के ट्रांजैक्शन पे रिकॉर्ड करने के लिए। तो अभी क्या हो रहा है, हम लोग सामान लेके आ रहे हैं और हमारे पास से कैश जा रहा है, debit what comes in, credit what goes out, क्योंकि दोनों क्या है, असेट्स है, सामान भी असेट्स है और कैश भी असेट्स है। तो ये किस अकाउंट को इफेक्ट कर रहा है, रियल अकाउंट को, और इसलिए मैंने अभी कहा debit what comes in, credit what goes out, क्योंकि रियल अकाउंट का जो रूल है वो यही है। और उस रूल के हिसाब से हमारा क्या हो जाएगा, purchase account debit, purchase account debit to cash account, ठीक है। यहां पर हम लोग लिख देंगे being goods purchase in cash. Okay, so इस कंडीशन के लिए हमारा जो एंट्री होने वाला है वो होने वाला है purchase account debit to cash account. But जो ध्यान रखने वाला बात था वो ये है कि अगर हमारे पास गुड्स के फॉर्म पे किसी चीज़ का नाम दिया हुआ हो, फर्नीचर हो, बिल्डिंग हो, है ना, मटेरियल हो या जो भी चीज़ हो, तो हम लोग परचेज के जगह पे उस चीज़ का नाम लिखेंगे, ठीक है। बिल्डिंग होगा तो बिल्डिंग लिखेंगे, प्लांट होगा तो प्लांट लिखेंगे, फर्नीचर होगा तो फर्नीचर लिखेंगे, है ना, जो भी होगा हम लोग उसी को लिखेंगे। लेकिन अगर हम लोगों को पता नहीं होता है तो हम लोग क्या लिखते हैं, परचेज लिखते हैं। As simple as. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। हम लोग आते हैं हमारे नेक्स्ट कंडीशन पे। नेक्स्ट क्या है, what is the journal entry for purchase goods on credit. कि हम लोग सामान तो खरीद रहे हैं पर हम लोग किससे खरीद रहे हैं, किसी इंसान से खरीद रहे हैं और उसको पैसा नहीं दे रहा है, है ना, क्रेडिट में खरीद रहे हैं, उधार। तो जब हम लोग किसी से सामान उधार खरीदते हैं या फिर हम किसी को सामान उधार बेचते हैं तो हम लोगों को उसका नाम लिख करके रिकॉर्ड कर लेना होता है ताकि हम लोग उसको बाद में पेमेंट कर सके या फिर उससे पेमेंट हम लोग रिसीव कर सके। तो यहाँ पर भी अगेन कि अगर परचेज ऑफ गुड्स के जगह पे कोई नाम गुड्स का दिया हुआ हो, फर्नीचर, टेबल जो भी, तो हम लोग उस नाम को लिखेंगे। लेकिन फिलहाल हमारे पास क्या है, सिर्फ परचेज ऑफ गुड्स है, तो हम लोग परचेज अकाउंट ही लिखेंगे। तो purchase account debit, purchase account debit to, हम लोग उसके बदले में कुछ दे रहे हैं क्या? नहीं, कैश तो नहीं दे रहे। तो हम, हमारे पास जो सामान आ रहा है उसके बदले में कैश कभी तो देना पड़ेगा, तो वो कैश किसको देंगे या फिर जो पेमेंट करेंगे वो किसको करेंगे? तो जिसको भी हम लोग उस पेमेंट को करने वाले हैं उसके नाम को हम लोग लिख करके एज अ क्रेडिटर रख लेते हैं। ठीक है, अगर हम लोगों को नाम पता है तो हम लोग नाम लिख लेंगे, अगर नाम पता नहीं है तो हम लोग क्या लिख लेंगे, क्रेडिटर और डेप्टर। क्रेडिटर होता है वो इंसान जो हम लोगों से पैसा लेने वाला है और डेटर होता है वो इंसान जो पैसा हम लोगों को देने वाला है। तो इस कंडीशन पे हम लोग के पास क्या होने वाला है, हम लोग किसी से सामान खरीदे हैं तो हम लोगों से कोई पैसा लेने वाला है और हम लोग लिखेंगे क्रेडिटर, क्रेडिटर अकाउंट। ध्यान रहे कि अगर हम लोगों को नाम पता होता है कि हम लोग किससे सामान ले रहे हैं तो हम लोग यहाँ पर क्रेडिटर के जगह पे उस इंसान का या फिर उस कंपनी का, उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिख रहे होते हैं। ठीक है, अब हमारे आते हैं नेक्स्ट, जैसे हम लोग परचेज का दो कंडीशंस को देखें वैसे ही सेम सेल्स का कंडीशन है। सेल्स का कंडीशन क्या है कि हम लोग सामान खरीदते हैं एक बार कैश बेसिस पे और फिर हम लोग सामान खरीदते हैं on the basis of credit. एक बार उधार सामान खरीद रहे हैं, एक बार हम लोग पैसा दे करके नगद सामान खरीद रहे हैं। तो एज रिलेटेड जैसे कि हम लोग परचेज का दो एंट्री देखे हैं कि सामान को जब खरीद रहे हैं तब, सॉरी यहाँ पर हम लोग बेच रहे हैं, है ना, तो जब सामान को बेच रहे हैं तब क्या एंट्री होगा, जस्ट हम लोग जैसे सामान खरीदने के टाइम पे जिन चीज़ों को इन्वॉल्व करके ये एंट्री पास किए हुए हैं उन्हीं चीज़ों को इन्वॉल्व करके ये दो एंट्री आप लोग खुद से पास करेंगे, ये आप लोगों का होमवर्क रह गया। ठीक है, तो क्योंकि दोनों कंडीशंस लाइक सिमिलर है तो आप लोग जस्ट खुद से एनालाइज कीजिएगा कि अगर परचेज करने के लिए ये ये चीज़ किए हुए थे तो हम लोग सेल्स करने के लिए क्या करेंगे, और साथ ही ये भी सोचिएगा कि इसके लिए और अलग-अलग कंडीशंस क्या-क्या हो सकते हैं। ओके, ठीक है, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं और हमारे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है how do you record the payment of expenses in cash. जो भी हमारा खर्च हो रहा है उन खर्च को जब हम लोग को रिकॉर्ड करना हो तो हम लोग उस खर्च को कैसे रिकॉर्ड करते हैं। ठीक है, खर्च किसी भी तरह का हो सकता है, आप लोगों को पता है, क्योंकि आप लोग टीचर्स के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं, है ना, तो आप लोगों को पता है कि खर्च अलग-अलग तरह का होता है। डायरेक्ट एक्सपेंस होता है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है, है ना, और भी अलग-अलग तरह के एक्सपेंसेस होते हैं, लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म। ठीक है, तो उस हिसाब से उन चीज़ों पे बाद में बात करेंगे। पहले हम लोग अभी का जो कंडीशन है, एकदम बेसिक सा कंडीशन क्या है कि हम लोग को कोई खर्च हुआ है और उस खर्च को पेमेंट किए हैं कैश पे और उसको हम लोग को करना है अपने अकाउंटिंग पे रिकॉर्ड। ठीक है, अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स पे रिकॉर्ड करना है तो कैसे करेंगे? कैश कौन से अकाउंट पे आ गया पहले ये देखेंगे। कैश है हमारा रियल अकाउंट का, एक्सपेंस किसमें है? एक्सपेंस है हमारा नॉमिनल अकाउंट का। तो इसमें दो अलग-अलग अकाउंट इफेक्ट हो रहे हैं और दोनों के रूल्स अप्लाई होंगे। कैश के लिए क्या हमारा रूल था रियल अकाउंट वाला, debit what comes in, credit what goes out. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, कैश हमारे पास से जा रहा है क्योंकि कैश हम लोग पेमेंट करने वाले हैं। ठीक है, तो credit what goes out, cash हो जाएगा क्रेडिट। और नॉमिनल अकाउंट में क्या था हमारा, all the expenses and losses are debit and all the income and gains are credit. तो यहाँ पर हमारा होने वाला है एक्सपेंस डेबिट, किस रूल के हिसाब से, नॉमिनल अकाउंट के हिसाब से। तो expenses account debited to cash account. ठीक है, यहाँ पर आप उसका डिस्क्रिप्शन लिख देंगे, कैश पेड फॉर एक्सपेंसेस। ठीक है, अमाउंट हम यहाँ पर नहीं लिख रहा है किसी भी एंट्री पे, अमाउंट कुछ भी हो सकता है, आप अपने क्वेश्चन के हिसाब से उस अमाउंट को पुट करते हुए चले जाएंगे। जब भी आप क्वेश्चंस बना रहे होंगे तो आप अमाउंट को देख लेंगे और उसको पुट करते हुए चले जाएंगे। तो ये था हमारा कंडीशन जब हम लोग क्या करते हैं, अपने एक्सपेंसेस को पे करते हैं कैश के फॉर्म पे। अगर हम लोग एक्सपेंस को पे करेंगे चेक के थ्रू या फिर ऑनलाइन, है ना, तो हम लोग कैश नहीं लिखेंगे, हम लोग लिखेंगे बैंक अकाउंट। ठीक है, तो जिस भी, जो भी हमारा मीडियम होगा अपने एक्सपेंसेस को पे करने का, उस मीडियम को हम लोग यहाँ पर मेंशन करते हैं। तो अभी हमारा क्या है, कैश है तो कैश लिख दिए, अगर हम बैंक के थ्रू कर रहे होते तो बैंक लिखते हैं। अगला है how do you record receiving income in cash. अभी हम लोग क्या कर रहे थे, अभी जो हम लोग एंट्री पास किए वो एंट्री किस लिए पास किए, हम लोग के खर्च के लिए। तो अगर हमारे पास पैसा आएगा तो हम लोग क्या एंट्री पास करेंगे, तो जस्ट रिवर्स हो जाएगा ना, बस सिंपल कैश अकाउंट डेबिट, क्योंकि कैश हमारे पास आ रहा है और क्यों आ रहा है, receive income in, एक मिनट एक minute, how do you record receiving cash in income. Okay, तो कैश अकाउंट डेबिट टू, ये किस फॉर्म पे आ रहा है हमारे, अलग अलग किसी भी तरह से आ सकता है, सैलरी पे आ सकता है, कमीशन से पैसा आ सकता है, हम लोग कुछ बेचे हुए होंगे तो उसके लिए पैसा आ जाएगा, है ना। जैसे ये खर्च था, इसके पहले वाला कंडीशन ये रहा हमारे पास, तो खर्च भी हम लोग देखिए अलग अलग तरह का खर्च होता है, किसी भी तरह का खर्च होता है तो हम लोग क्या करते हैं उसको डेबिट करते हैं, है ना, और हमारे पास से जो जो जा रहा है कैश उसको हम लोग क्रेडिट कर दिए। तो इस बार क्या हो रहा है, हमारे पास कैश आ रहा है तो कैश हो गया डेबिट, और हमारे पास जो रिसीव हो रहा है इनकम वो किस किस लिए हो रहा है ये हम लोग को नहीं पता है, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो cash account debit to income account, या फिर रेवेन्यू अकाउंट लिख लीजिए, रेवेन्यू अकाउंट, ठीक है, कि पैसा हम लोग के पास आ रहा है। अगर हम लोग को आने का सोर्स पता होता कि क्यों आ रहा है, लाइक कि कमीशन के लिए आ रहा है, सैलरी के लिए आ रहा है, है ना, रेंट से पैसा आ रहा है, या फिर कोई सामान बेचे हैं उसके लिए आ रहा है, तो जिस भी मीडियम से हमारे पास पैसा आ रहा होता हम लोग उसको यहाँ पर मेंशन कर देते। फिलहाल हम लोग को पता नहीं है तो हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, रेवेन्यू लिख रहे हैं। <clears throat> हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन वो क्या है, what is the journal entry for the owner withdrawing cash for personal use. <coughs> अगर बिजनेस का ओनर है और ओनर अपने बिजनेस से अपने पर्सनल यूज के लिए जब कोई पैसा निकाल रहे हैं तो उस पैसे को हम लोग बोलते हैं ड्राइंग अकाउंट। और ड्राइंग अकाउंट किस पे होगा, वो खर्च होगा, इनकम होगा, क्या होगा, वो डेबिट होगा, क्रेडिट होगा, क्या होगा, वो डेबिट होगा। क्यों डेबिट होगा, क्योंकि वो बिजनेस के लिए खर्च है, बिजनेस के पास से क्या हो रहा है, पैसा जा रहा है, क्योंकि बिजनेस से ही निकाल रहा है ना उसका ओनर। ओनर पैसा निकाल रहा है तो बिजनेस का कैश कम हो रहा है, और कम हो रहा है तो that means cash is going out. और कैश किस अकाउंटिंग में आता है, कई बार बात कर चुके हैं, रियल अकाउंट में आता है। रूल क्या है, debit what comes in, credit what goes out. तो कैश क्या हो रहा है, गोज आउट हो रहा है, है ना। तो विड्रॉ हुआ है कैश तो कैश गो आउट हुआ, और पर्सनल यूज हो रहा है तो हम लोग लिखते हैं drawing, drawing account debit to cash account, ठीक है। और यहाँ आप डिस्क्रिप्शन लिख देंगे being cash withdraw for personal use, ठीक है। हमारा आज का लास्ट जो क्वेश्चन है वो है how do you record the payment to a creditor. किसी भी क्रेडिटर को जब हम लोग पैसा देते हैं तो हम लोग उसको कैसे रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है। तो पैसा हम लोग किसी को दे रहे हैं तो वो वो, वो इंडिविजुअल किस अकाउंट में आएगा, वो इंडिविजुअल आएगा पर्सनल अकाउंट पे। कैश हमारा किस अकाउंट पे आ रहा है, sorry cash payment to creditor, cash के थ्रू दे रहे हैं या फिर बैंक के थ्रू दे रहे हैं, तो वो हमारे किस अकाउंट को इफेक्ट करेगा, वो रियल अकाउंट को इफेक्ट करेगा। दोनों का रूल क्या है, पर्सनल का रूल क्या है, Debit the receiver, credit the giver. और रियल अकाउंट का रूल क्या है? Debit what comes in, credit what goes out. तो इस टाइम पे क्या हो रहा है, एक इंसान रिसीव करने वाला है तो क्या हो जाएगा, डेबिट द रिसीवर, वो रिसीवर जो भी है वो डेबिट हो जाएगा। तो नाम फिलहाल हम लोग को नहीं पता है कि क्रेडिटर कौन है, कोई इंडिविजुअल पर्सन है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, या फिर जो भी है उसका नाम क्या है। तो अगर हम लोग को नाम पता होता तो हम लोग उसका नाम जरूर लिखते हैं, ठीक है। लेकिन अभी, अभी हम लोग के इस कंडीशन पे नाम पता हुआ नहीं है तो हम लोग उसको क्रेडिटर ही लिखते हैं। Creditor account debit to payment. हम लोग किस मोड पे कर रहे हैं, हम लोग कैश दे रहे हैं, चेक दे रहे हैं, यूपीआई से दे रहे हैं, हम लोग किस तरह से पेमेंट कर रहे हैं। अगर हम लोग कैश के थ्रू कर रहे हैं तो टू कैश लिखेंगे, चेक या यूपीआई या फिर कुछ दूसरे तरीके से दे रहे हैं जो बैंक से रिलेटेड है तो बैंक लिखेंगे, या फिर हम लोग, अ, उसको शेयर से पेमेंट कर रहे हैं तो शेयर लिखेंगे। जिस भी मीडियम से हम लोग उसको, जिस भी मोड से हम लोग उसको पेमेंट कर रहे हैं उस मोड को हम लोग यहाँ पर लिखते हैं जो हम लोग के पास से चला जाता है। तो अभी हम लोग फिलहाल लिख रहे हैं टू कैश अकाउंट, और ये मान करके चल रहे हैं कि हम जो पेमेंट किए हुए हैं वो कैसे किए हुए हैं, कैश से किए हुए हैं, ठीक है। और इसका डिस्क्रिप्शन लिख दीजिएगा, being cash paid to creditor. तो ये था हमारा आज का बेसिक बेसिक सा क्वेश्चन। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा और आप लोग जो भी लोग पहले से इसको पढ़े होंगे उनका रिवीजन हो गया होगा और आप उसको और बेहतर तरीके से समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो इसके अगले आने वाले क्लास में हम लोग डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और उन क्वेश्चंस को इन्वॉल्व करेंगे जो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ये पहला क्लास हम लोग, अ, बेसिक्स का इसलिए रखे थे ताकि अगर आप लोगों को, अ, पुराना चीज़ याद ना हो तो आपका रिवीजन हो जाए और आप लोग आगे आने वाले क्लास को बेहतर तरीके से समझ सके। तो आज का डिस्कशन हमारे क्लास का यहीं तक रहा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। और एक और बात, अगर आप लोगों को क्लास अच्छा लगा हो तो अच्छा अच्छा फीडबैक दीजिएगा और अगर किसी भी तरह की कमी लगी हो तो ज़रूर आप हमें सजेस्ट भी कीजिएगा, जिससे हम लोग अपने आने वाले अगले क्लास पे उस कमी को दूर कर पाए और आपकी क्लास को और बेहतर बना सके। So thank you, thank you so much.